हाय दोस्तों, कैसे हो सभी? I hope बहुत बढ़िया होंगे एकदम। सीपीओ का फिजिकल हो गया होगा और I hope पास भी हो गए होंगे। मैं मतलब शुरू से ही आपको मोटिवेट करता आ रहा था कि भाई फिजिकल इस बार मिस मत करना, पूरी जान लगा देना। और कॉन्ग्रेचुलेशंस एडवांस में जिन्होंने फिजिकल क्लियर कर लिया है, 90% आपके चांसेस यहाँ से बन जाते हैं अगर आपकी थोड़ी बहुत इंग्लिश ठीक ठाक है। वो बात की बात है। फिलहाल भाई ये क्वेश्चन बना हुआ है सीपीओ में जो अभी पासिंग परसेंटेज है या फिर जितने बच्चे पास हो रहे हैं फिजिकल में डे बाय डे कितने हो रहे हैं, एवरेज कितने हो रहे हैं। क्योंकि भाई देखो हम क्या है, एक सेंटर पे गए, हमारे ग्रुप में दौड़ाए बच्चे 20 दौड़ाए, 25 दौड़ाए, भाई उनमें किसी किसी में 60% भी पास हो गए, किसी में 80% भी बच्चे पास हो गए। वैसे 80% हो नहीं रहे हैं, बहुत रेयर है। अब उसमें क्या हो रहा है ना भाई, जो बच्चे ये कंफ्यूज हो रहे हैं कि भाई कितने बच्चे एक्चुअल में पास हो रहे हैं और हमारा कंपटीशन कितने बच्चों से होगा मेंस के लिए, ठीक है। और ऑब्वियसली मेंस जो देंगे उन्हीं से भाई आपकी जो फाइनल मेरिट है वो डिसाइड होगी, क्योंकि उसके बाद तो केवल मेडिकल डीवी वगैरह बच जाएगा आपका केवल, ठीक है। तो भाई ये चीज़ें मैं अभी कुछ दिन से यही देख रहा था आपके अलग-अलग सेंटर पे, ठीक है। अभी मतलब अलग-अलग दोस्त हैं, किसी का देहरादून पड़ गया, किसी का यूपी में ही पड़ गया, ठीक है। तो ऐसे सेंटर्स पड़ रहे हैं और लगातार बच्चों के फिजिकल हो रहे हैं, बच्चे बहुत अच्छा कर रहे हैं इस बार, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक अच्छी चीज़ ये है कि भाई जो बच्चे बुलाए जा रहे हैं ना, फॉर एग्जांपल 300 बच्चे बुलाए जा रहे हैं, 300 बच्चों में 150, 160, लगभग लगभग इतने ही बच्चे पहुँच रहे हैं। 50% मान के चलिए, एवरेज बता रहा हूँ, ये नहीं है कि भाई आपके ग्रुप में 50% से कम भी आ गए, किसी के ग्रुप में, अ, 50% से ज़्यादा भी आ गए ग्रुप में, मतलब उस वाले दिन, तो भाई ऐसा नहीं है, एवरेज भाई 50% ही आ रहा है, ठीक है। वैकेंसीज मतलब कितने बच्चे पास किए गए थे, 77,000 कुछ बच्चे तो आपके बॉयज़ में पास किए गए थे, बाकी गर्ल्स थी हमारी, तो गर्ल्स में लगभग सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार, अ, पास की गई थी। तो उनमें क्या है ना, टोटल अगर आप ओवरऑल निकालोगे 84,000 थे लगभग लगभग आप निकालोगे, उसका 50% कर दो तो भाई 42,000 हो गया, ठीक है। यही है भाई डेटा एक्चुअल में। आप सोचोगे भाई इतने कम बच्चे मतलब एबसेंट इतने क्यों हो रहे हैं, इसमें भाई ऐसा ही है। क्यों? क्योंकि भाई बहुत सारे बच्चे केवल D P S I target करते हैं, ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं, या फिर बहुत सारे बच्चे सी जी एल की तैयारी कर रहे हैं, अनफिट हैं, या फिर कोई भी दिक्कत है फॉर्म भर देते हैं, प्री निकल गया, अच्छे नंबर आए हैं, जाते नहीं हैं। और जो जिनको डी पी एस आई चाहिए केवल, अगर उनके कम नंबर रह जाते हैं वो भी नहीं जाते यार, ठीक है। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं। तो मैं मतलब ग्राउंड में जाता था, ठीक है, बाकी कांटेक्ट में और भी बच्चे थे, इंस्टाग्राम पे थे या फिर, अ, मेरे पर्सनल कांटेक्ट में भी थे, तो सभी से मैंने पूछ के देखा है, एवरेज यही आ रहा है 50% आपके प्रेजेंट हो रहे हैं, है ना, 55% भी मान लीजिए, ठीक है। तो ऐसे ओवरऑल 42,000 हम अगर निकालें अब इसमें से बात आ जाती है भाई वहाँ पर जाके पास कितने हो रहे हैं, रनिंग, शॉर्ट पुट और आपका हाई जंप, लॉन्ग जंप और हाइट, चेस्ट, वेट, ये सारा क्लियर करने के बाद। तो इसमें से आप देखोगे तो इसमें से जो हम बोलते हैं ना कि टोटल भाई 25 से 30 परसेंट बच्चे पास हुए हैं, ठीक है, तो आप वो कैलकुलेट कर लेना, लेकिन मैंने ये अलग से कैलकुलेट किया है। अब इतने जो 50 परसेंट आपके प्रेजेंट रहे हैं इसमें आपके 40 परसेंट लगभग पासिंग है, ठीक है, पास हो रहे हैं, 40 परसेंट बच्चे पास हो रहे हैं। किसमें से जो 50 परसेंट एबसेंट हो गए हैं उनको भी हटा के मैं बता रहा हूँ, ओवरऑल तो आपका परसेंटेज और कम निकलेगा, ठीक है। तो मैंने ये कैलकुलेट किया है ओवरऑल, देखो मैं बताऊँ, मतलब एक्यूरेट यही जाएगा पासिंग परसेंटेज, और जो पासिंग बच्चे हैं इतने ही लगभग आपके कंपटीशन में रहेंगे मेंस के लिए। तो आप अगर कैलकुलेशन थोड़ी सी इसमें करके देखोगे तो लगभग लगभग आपके सत्रह हज़ार के आसपास बच्चे बैठेंगे टोटल, गर्ल्स एंड बॉयज़ को मिला के। इसमें भाई तेरह से चौदह हज़ार बच्चे यानी कि बॉयज़ पास हो सकते हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा यार कम होने की कम चांसेस हैं, लगभग यही बैठेगा यार, क्योंकि हर साल यही होता है। मतलब जो एस्टिमेट लगाते हैं ना कि जितने बच्चे आ रहे हैं एवरेज कितने मतलब फिजिकल क्लियर कर रहे हैं, तो वो भाई आइडिया कहीं ना कहीं सही होता है, क्योंकि भाई सामने होता है सब कुछ, ठीक है। इसके बाद जो गर्ल्स हैं भाई डेढ़ हज़ार के आसपास गर्ल्स आराम से इसमें क्लियर कर जाएंगी, ठीक है। और थोड़े बहुत नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल आप देखोगे ना मोटा मोटा लेके तो यही आपका बैठेगा। और इसके अलावा मैं एक दो चीज़ें और बता रहा हूँ आपको उससे पहले, ठीक है। अभी इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा एक और, लेकिन इससे भी पहले आपके लिए भाई आगे देखो, आपके अभी 2025 में एग्ज़ाम आएंगे, एकदम टाइमली आएंगे आपके, लेट नहीं होंगे एग्ज़ाम, ठीक है। और आप सोचो कि अभी तो टाइम है भाई, अक्टूबर ख़त्म होने वाला है, नवंबर दिसंबर, उसके बाद जब एकदम गाड़ी चलेगी ना 2025 कब आ जाएगी और कब आपके एग्ज़ाम्स भी आ जाएंगे, तो यही होता है। तो आप भाई Mock test लगाना मत छोड़ना, जो भी आप टारगेट कर रहे हो, किसी भी एग्ज़ाम को कर रहे हो, सिलेक्टेड हो नहीं हो, Mock test लगाना मत छोड़ना। प्रैक्टिस अगर बनी रहेगी ना, भले ही रिवीजन मत करो, मैं बता रहा हूँ, प्रैक्टिस अगर बनी रहेगी, एग्ज़ाम हो गया मन नहीं कर रहा पढ़ने का, मत पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं है, Mock test लगाते रहो। Mock test आप लगाओगे ना तो आपका क्या है ना, प्रैक्टिस बनी रहेगी। और एग्ज़ाम जैसे अभी आपका हुआ है, मन नहीं कर रहा पढ़ने का, लेकिन एक महीने केवल आप अगर प्रैक्टिस कर रहे हो थोड़ी थोड़ी, तो आपका फ्लो बना रहेगा, आपके कॉन्सेप्ट मतलब वही के वही ताज़ा होते रहेंगे, इम्प्रूव होंगे, ठीक है, इवन आपके इम्प्रूव होंगे। तो भाई Mock test के लिए मैं बता दे रहा हूँ आपको, Prepp एप्लीकेशन बहुत बढ़िया चल रहा है, इस पर अफोर्डेबल आपको Mock test अवेलेबल हो जाएगा।
इसके अलावा फ्री भाई चीज़ें बहुत सारी हैं, ठीक है। आपके daily current affair, daily current affair आप देखते रहो, ठीक है, क्योंकि आप समझते हो कि आपको एक एक जो भी चीज़ें इवेंट हो रहे हैं डेली बेसिस पर उनको देखना और एक बार में सारे देखना, उनमें बहुत फ़र्क है, कोई कोई इसलिए मिस भी हो जाता है। तो आप डेली करंट अफेयर देख सकते हो। इसके अलावा लाइव टेस्ट भी चल रहे हैं फ्री, और कुछ फ्री Mock test अलग से दे रखे हैं, क्विजेस लगातार आते रहते हैं लाइव, तो ये सारी चीज़ें आती रहती हैं। इसके अलावा Prepp प्लस इनका एप्लीकेशन सॉरी सब्सक्रिप्शन है, अगर आप उसको लेना चाहते हो केवल टू नाइन्टी नाइन में पड़ जाएगा, अफोर्डेबल इसीलिए बोला था मैंने। तो आपको टू नाइन्टी नाइन में परचेस करने के लिए SNAP15 कोड यूज़ करना पड़ेगा। मैं बता दे रहा हूँ, ये वाला कोड है, दिख रहा होगा आपको डिस्प्ले पे। तो ये कोड यूज़ करने के बाद ही आपको टू नाइन्टी नाइन में पड़ेगा। वैसे फोर हंड्रेड, फोर फिफ्टी लगभग ऐसे प्राइस चल रहा है इसका, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे। Prepp एप्लीकेशन का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, चेक कर लेना। इसके अलावा देखो भाई सीपीओ की आगे बात करें, मैं आपसे जब से प्री हुआ नहीं था उससे पहले बता रहा था, इतनी वैकेंसी सीपीओ में, मतलब एक बोलते हैं ना एक मार्क होता है हायर, वो वाला हिट करती है, ठीक है। तो इससे ज़्यादा जाने के बहुत कम चांस है, इसके कम जाने के ज़्यादा चांस है। तो हो सकता है 2023 में कम आए, दो हज़ार सॉरी दो हज़ार पच्चीस में कम वैकेंसीज आएँ, 2026 में और भी कम आ जाएँ, कोई पता नहीं है। ये वैकेंसीज अपने आप में बहुत अच्छी होती हैं आपकी, अगर चार साढ़े चार जिसको एक पोस्ट चाहिए उसके लिए तो बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो आप मौका ये वाला बिल्कुल मत छोड़ देना, मेंस में लग जाना। फिजिकल क्लियर हो गया है, बाउंड्री पर हो कोई दिक्कत नहीं है, मेंस में लग जाना, आंख बंद करके भगवान पे भरोसा करना, ठीक है। ये इस साल अभी भाई बहुत सारे बच्चे होंगे, देख लेना बाउंड्री पर होंगे, मैं आपको दिखा दूंगा स्टोरी या फिर इंटरव्यू कुछ भी लेके दिखा दूंगा उनका। तो ये आपको पहले से मैं एक चीज़ बता दे रहा हूँ, ये मत सोचना बाउंड्री पर हूँ तो मैं फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा मेरा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। और जिनका क्लियर अभी मतलब फिजिकल है आगे, भाई एक चीज़ ध्यान रखना, जैसे आप रनिंग करते हो घर पे करते आ रहे हो, जैसे करते हो नॉर्मली वैसे ही करना। सुबह सुबह के टाइम पे रनिंग हो रही है, फ्रेश माइंड से एकदम आप ये सोचो कि यार पैर और अच्छे चल रहे हैं मेरे तो, ठीक है, ऐसी कोई गर्मी नहीं है और मौसम भी अच्छा है, ये मौसम रनिंग के लिए बेस्ट है, ना ज़्यादा गर्मी ना ज़्यादा सर्दी। तो आप एकदम आपके बस यही एक माइंड में चीज़ रखनी है कि जैसे कर, करते थे भाई वैसे ही करना है, आराम से हो जाएगा। ज़्यादा खींचना और थोड़ा पीछे रह गया इसके चक्कर में मत पड़ना, ठीक है। नॉर्मली आप दौड़ना जैसे आप दौड़ते हो, जैसे आप टाइम देखते हो अपना, ठीक है। हर चक्कर पे अपना टाइम देख लेना। अगर लग रहा है कि हाँ इस चक्कर में थोड़ा ज़्यादा थोड़ा स्लो हो गया, अगले चक्कर में थोड़ा सा स्टेप हल्का सा बढ़ाना, इतना नहीं, हल्का सा बिल्कुल बढ़ाओगे ना उसी में आपके दस पंद्रह सेकंड कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं है खींच दिया आप भाई सांस फूल गई, तीसरे चक्कर में आके हार मान ली, ऐसा हो रहा है भाई बच्चों के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें याद रखना। अगली वीडियो में मिलता हूँ, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना नए हो तो। जय हिंद, जय भारत।